Hello everyone, welcome back to Unexploredliterature. इस वीडियो में हम बात करेंगे the good person of Setzuan के Epilogue की। Epilogue एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइंस होल्ड करता है इसके अंदर, और एक बहुत ही Important question भी है वो एग्जाम के लिए। तो आपको पता होना चाहिए कि Epilogue के अंदर है क्या और एक एक लाइन का मीनिंग क्या है। तो हम लाइन बाय लाइन उसको डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो राइटर है Bertolt Brecht, उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ब्रेक्ट एक German theatre practitioner, playwright और पोएट थे और इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं the three penny opera, life of Galileo, mother courage and her children, the good person of Setzuan, the Cozean chalk circle, mister Puntila and his man Matti, the irresistible rise of Arturo You. तो ये सारे इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स थे जो कि आपके पूछे भी जा सकते हैं, मतलब जो आप नेट वगैरह का पेपर देते हैं तो उसके अंदर। लेकिन अभी जब आप अपने सेमेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उसके लिए जो एक क्वेश्चन है कि Epilogue क्या है, उसके अंदर राइटर ने क्या चीज़ डाली है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। Epilogue स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा प्लॉट का आउटलाइन देख लेते हैं। तो इसमें क्या होता है कि तीन गॉड्स आते हैं एक शहर में। तो वहाँ पे क्या होता है कि भाई इनको अब रखना है कहीं पे, उनको एक रात स्पेंड करनी है अपनी। तो अब कोई भी उनको रखने के लिए तैयार नहीं होता कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, भगवान नहीं है ऐसा। तो पूरा एक बिलीफ सिस्टम वहाँ पे चलता है। तो वो गॉड एक्चुअल में क्या चेक करने आए थे कि ह्यूमैनिटी एग्जिस्ट करता है या नहीं करता अभी भी। तो बाद में जो एक प्रोस्टिट्यूट होती है शंते, वो उनको अपने घर पे रखती है। तो फिर वो उसको कुछ पैसे देते हैं ताकि वो अपना सर्वाइवल अच्छे से कर सके। उसके बाद वो अपना कज़न के रूप में डिस्गाइज हो जाती है जो कि श्वेता, क्योंकि लोग उसका फ़ायदा उठाने लग जाते हैं। तो वो क्या करती है, अपना भेष बदल लेती है एक लड़के के रूप में और बन-, बोलती कि मतलब मैं उसका कज़न हूँ, क्या नाम था उसका, श्वेता। तो इस तरीके का कुछ इसका प्लॉट है जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ पूरी Summary डिटेल। बस आपको अभी ये ध्यान रखना है कि भाई एक प्रोस्टिट्यूट थी जिसके घर पे गॉड रुके थे। तो अब हम ये डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे कि कैसे जो पूरा, अ, स्टोरी है वो चला, क्या वो ठीक था, क्या उसके अंदर प्रॉब्लम्स थी और प्रॉब्लम थी तो क्या-क्या थी। तो वो सारी चीज़ें Epilogue में, अ, आई हैं यहाँ पे। अब हम स्टार्ट करते हैं Epilogue को। Epilogue. One of the actors walks out in front of the curtain and apologetically address the audience. कि एक जो एक्टर है वो कर्टेन से निकल के ऐसे जाता है और ऑडियंस को माफ़ी माँगता है, मतलब उनसे सीधा जाके। तो ये यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि भाई जो एक्टर है वो अपने, अ, साइड एक्टर से बात ना करके सीधा ऑडियंस को एड्रेस कर रहा है। Ladies and gentleman, don't be angry please. कि ऑडियंस प्लीज़ आप गुस्सा मत करिएगा। We know the play is still in need of mending. कि ये जो प्ले है ना वो अभी भी इसमें कुछ हमें ऐड करने की, इसमें कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत है।
तो ये एक ओपन प्ले है, आप इसकी कुछ भी एंडिंग बना सकते हैं, आप इसमें कुछ भी एंडिंग कर सकते हैं, इसमें कुछ भी चेंज किया जा सकता है। लेकिन इब्सन के अगर हम प्लेस देखें जैसे कि गोस्ट है, डोल हाउस है, वो बहुत ही क्लोज्ड होते हैं, उस पर अगर आपने थोड़ा सा माइनर भी चेंज कर दिया ना तो पूरा प्लॉट ही चेंज हो जाएगा। लेकिन ये है एक ओपन प्ले जहाँ पे आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं, आपको अकॉर्डिंग उसकी कुछ भी एंडिंग रह सकती है। तो ये एक ओपन प्ले का रोल प्ले करता है। A golden legion floated on the breeze, the bridge dropped and we got a bitter ending. कि हमें ना इस जो पूरा स्टोरी है उसकी बहुत ही बिटर सी एंडिंग मिली। मतलब कि वो जो लड़की है शंते, ये क्लेम किया गया उस पर कि भाई तो, तो तुम्हारा जो कज़न है ना उसने शंते को मार दिया, ठीक है। तो बेटर है कि एक बार आप उसका Summary देख के आएँ जो नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगी, तब आप इसको देखेंगे तो और आपको अच्छे से समझ आएगा कि ना उसने उसे मार दिया। <clears throat> तो बाद में जो हमें एंडिंग देखने को मिलती है कि वो लड़की इतनी अच्छी थी, वो जो प्रोस्टिट्यूट थी शंते, वो बहुत अच्छी थी, वो सबकी भलाई का काम करती थी, लेकिन लोग उसे लूटते रहते थे, जितना हो सके फ़ायदा उठाना उसका। तो वो चीज़ें कितनी गलत है, तो बहुत ही बिटर एंडिंग होता है इसका। Being dependent on your approbation we wished alas our work might be commended. कि हम आपसे प्रे करते हैं कि हमारे वर्क्स को थोड़ा मतलब माफ़ कीजिए जो हमने भी एंडिंग रखा है। वी आर डिसअपॉइंटेड टू, कि हमें भी इससे डिसअपॉइंटमेंट हुआ है कि वो इतनी अच्छी थी फिर भी उसके साथ बुरा होता रहा। With concentration we see the curtain close, the plot ended unended. कि हमें ये लगता है कि जो प्लॉट है ना वो एंड नहीं हुआ है, इसमें कुछ और भी जोड़ दिया जा सकता था। ये जो प्लॉट की एंडिंग हुई है वो बहुत ही कह सकते हैं ओपन है, आप उसमें कुछ भी चेंज कर सकते हैं। In your opinion then what's to be done. तो आपके अकॉर्डिंग इसमें क्या क्या चेंजेस आ सकते थे, आप एज अ रीडर क्या फील करते हैं, क्या जो भी हो रहा था वो सही था या फिर उसमें कुछ चेंजेस की ज़रूरत थी। तो यहाँ पे आपको एज अ रीडर अपना क्रिटिकल ओपिनियन देना है इनको एक्टर को कि भाई हमने ऐसा क्या गलत किया, आपके अकॉर्डिंग उसमें क्या क्या चेंज होते हैं। मतलब वो आपको एक पूरा ओपन प्लेटफॉर्म दे रहे हैं कि जो हमने एंडिंग बताई है उस पर आप टिके मत रहिए, बल्कि आप इसके और डीपली जा सकते हैं, इसके बियॉन्ड आप देख सकते हैं। फिर वो आगे पूछते हैं change human nature और द वर्ल्ड वेल विच, कि हमें इस प्लॉट के अंदर जो ह्यूमन नेचर है उसको चेंज करना चाहिए था या फिर वर्ल्ड को, मतलब जो शंते हैं उसे इतना अच्छा नहीं दिखना चाहिए था या फिर हमें जो लोग हैं उनका अप्रोच टूवर्ड्स शंते वो चेंज करना चाहिए था। मतलब हमें सोसाइटी को सुधारना चाहिए, लोगों के अंदर ह्यूमैनिटी लानी चाहिए, या फिर शंते को ही चेंज कर दो कि भाई जब सोसाइटी इतनी मॉडर्न हो चुकी है, लोगों के अंदर इतना लालच इतना लोभ आ चुका है, तो तुम भी चेंज हो जाओ, हमें उस शंते को ही चेंज कर देना चाहिए था। तो आपके अकॉर्डिंग क्या चीज़ सही है? Believe in bigger better gods और नन।
कि क्या हमें जो गॉड्स हैं उनको क्वेश्चन करना चाहिए था या फिर उनको हम छोड़ ही दें, मतलब उन पर हम बिलीव ही ना करें। How can we mortals be both good and rich. तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि पहली बात तो ये क्वेश्चन पूछा कि क्या हमें भगवान पे बिलीव करना चाहिए। Then the second thing is कि क्या कोई इंसान रिच और अच्छा एक साथ हो सकता है, कोई अमीर और उसके अंदर अच्छाई भी हो, मतलब ये सारी चीज़ें अगर एक साथ आ सकती हैं तो कैसे आ सकती हैं, and is it a possibility now. तो यहाँ पे क्वेश्चन रेज किया गया है, the right way out of a calamity you must find for yourself, कि अपने आप से ही आपको एक रास्ता ढूंढना पड़ेगा, इसमें हम आपकी हेल्प नहीं कर सकते क्योंकि हम खुद खुश नहीं हैं इसकी एंडिंग से। कितनी अच्छी जो थी वो शिनते, उसके साथ कितना गलत हुआ, तो अब आपको ही देखना पड़ेगा इसके लिए रास्ता। Ponder my friends how man with man may live in amity and good man women also rich good ends, कि कैसे एक इंसान अगर अच्छाई की ज़िंदगी जिए तो उसका अच्छा ही होगा, क्योंकि हमने तो हमेशा ये देखा है ना कि जो लोग बुरा करते हैं उनके साथ तो अच्छा होता है। हम बोलते हैं ना कि यार मैं तो इतना अच्छा हूँ, मैंने किसी का बुरा भी नहीं करा, फिर भी मेरे साथ बुरा ही बुरा होता है। तो वही चीज़ यहाँ पे क्वेश्चन की गई है कि क्या इंसान जो अच्छा करता है उसका अच्छा एंड आता है, नहीं आता है, एंड यूजुअली नहीं आता है। There must, there must be some end that would fit, कि कुछ ना कुछ तो अच्छा एंड होना चाहिए यार, ये चीज़ें बिल्कुल भी फिट नहीं हो रही हैं। इतनी अच्छी लड़की के साथ जिसने इतना अच्छा किया फिर भी इतना गलत गलत हो रहा है, तो वो चीज़ें बिल्कुल भी फिट नहीं कर रही हमारे प्लॉट से। Ladies and gentleman help us look for it, कि you the audience please help us इस एंड को फिट करने में या फिर एक नया एंड देने में, क्योंकि ये तो बहुत ही डिससेटिस्फैक्ट्री सा है। हम इसको एग्री ही नहीं कर सकते इस चीज़ से कि इतने अच्छे इंसान ने, मतलब उसने इतने लोगों को पूरा हेल्प करा, अपने पूरी लाइफ को स्टेक पे रख दिया, गॉड्स की भी हेल्प की, लेकिन एट द एंड उसको ही सफ़र करना पड़ा। तो वो चीज़ें कैसे हो सकती हैं, and she should get some better life या फिर उसका एक अच्छा एंड होना चाहिए था। तो वो you as a reader have to critically analyse that. इसी के साथ हमारा Epilogue ख़त्म होता है। आई होप आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन है उसे आप पूछ सकते हैं। And if you want me कि मैं इसका Summary अपलोड करूँ तो you can comment it down, otherwise I think बहुत सारे समरीज अवेलेबल हैं तो आप वो भी देख सकते हैं। एंड अगर आपको स्पेशली मेरे ही चैनल से Summary देखना है तो you can just request me, I will do that. Okay, then is don't forget to subscribe the channel, like the video and share it with your friends. I will meet you in the next video. Till then take care, stay happy, stay healthy.